कभी ऐसा हुआ है आप लोग के साथ में अपने दोस्तों के साथ में बैठे हुए हो और एकदम से कोई डिसकेशन चल रही है और आप बिल्कुल ही आउट हुए पड़े हो उसे डिसकेशन से मतला आपको लग रहा है कि यारी में कहा बेठा हो मनला सब बोल रहे हैं आप हस भी रहे हो ऊपर उपर से लेकिन अंदर यंदर आप खोए पड़े हो आप डिसकनेक्टे हो आप के रही हो क्या रहा है मेरे वो जोन कहां चला गया जबकि उनी दोस्तों से आप 10 दिन परे मिले ह होगे अपने हम फ्रेंड्स के साथ या रेलेटिव के साथ में तो आप वहाँ पर बड़ा अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे थे उस सबको हजा भी रहते हैं सब अब ही आपको समझ लिए रहा है क्या ह्यों होता यसा है तो सुथ क्या हो रहा होता है कर नोट किसी होती है सब आपकिनोट करना इन सब छोटी-छोटी चीजों को जब आप active होते हो एक discussion में तब आपकी बाडी लेंग्वेज कैसी होती है एसे एक्टिव और तुझे पॉता नहीं क्या खिए इसे चल रहा होता है और जब डल लोते हो तो जब ऐसा हो रहा होता है वो कोई बोल रहा है जो समझ भी निया आए अब लेकिन सारे हसने तो हसना पड़ेगा यह भी हो जाता है रही है कि सारे अगर एक एक एक्सप्रेशन बीकिन भी हो रही होती है महां पर सब बेटे होते हैं तो आप भी बिल्कुल वैसी हो जाते हो ऐसे पैर फोल्ड किया यह कर रहे हो यह हाथ कर रहे हो यह जो तो अब इस वक्ता आपको करना है कि दूनों आपस में क्नेक्टेड है अगर आप नर्वस होगे तो आपकी बोड बी होता है यहांने कि अग्ली बार इसा हो तो इसे एक्स्परिमेंट करने में क्या बैठे हो यह आदा एक गंटे से और आप बिल्कुल चुप हो और सब लोग बोल रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं कि कही ना कहीं और भी आप बोलते हो यह उसी ग्रूप में आपने पहले कभी न होता है ना समझ गया तो इसका मलब पोटेंशल है आपके अंदर पार्टिसिपेट करने गा नहीं कर पा रहे हैं उसकी विए से बॉड़ी लेंग्वेज डाउन हो तो आपको क्या करता है इमीजेटली अपनी बॉड़ी लेंगज को ठीक करो अपने बोलो चल भी पार्टिस जब ऐसे बैठते तो बिलड सर्कूलिशन भी ठीक नहीं हो रहा हता है स्पाइन को सीधा करो अभी देखो आप लोग कैसे बैठे हो है हो आप मेंसे कुछ लो तेड़े मेड़े नहीं बैठना है ये कोई आप काूच पे नहीं बैठे हो हो समझ गए ना जैसे घर पे हम अवेर है उजातर जगे पर अवेर नहीं है तो वेरी बिक पॉलिटी क्लियर हो रहा है ना मला अपने बनी बॉड़ी लैंग्वेज को ठीक किया चाहे दोस्तों के साथ में बैठे हो चाहे वो इंटर्वी के जाने वाले हो बोड़ी लैंग्वेज को ठीक किया और बोला I'm confident I'm confident और अब आप उन लोगों को देखोगे जो nervous हो रहे हैं पहले उनको देख रहे थे तो आप और नरवस हो रहे थे अब आप उन लोगों को देखोगे तो आपको हास ही आएगी मज़ा आएगा आप कोगे मैं confident हूँ और सबकी लगी हुई है मतलब सबकी क्या बोलू है सबकी हालत कराल है हाँ ठीक है clear है ना उसमें मज़ा आएगा तो immediately आप मतलब एक second में एक सुच आ गया आपके हाथ में अगर आप इतना सा aware हो तो इसकी कोई practice नहीं है कोई meditation नहीं है कोई बहुत बड़ा कोई attitude नहीं है एक thought है बस जिस वक्त आप interview के लिए जा रहे हो उस रूम में इंटर करने वाले हो उससे जस्ट पहले आप क्या सोच रहे होते हो 90 पर सेंट वहीं पर डिशाइड हो जाता है क्या आपको selection होगा या नहीं हो आप जस्ट उससे पहले क्या सोच रहे हो अब यह सोच किस के हाथ में किसी औ कभी नोट कातना कि अगर आप फर एक्जांपल मेरी कमणी में इंटर्वी के आ रहे हैं अब तो मैं लेता है लेकिन अब तो एचार डिपार्टमेंट है वो लोग सारा है इंडल करते है तो मैं क्या करता था वहाँ पर बड़े सीरियस हो करके बैठा रहेता था तो मुझे कि अगर अप ठीक भी लग रहे हों गये तब भी मैं इंटर्वु के रहे हो तो आपको पता ही नहीं होता है कि सामने वाले के मैंड़े में क्या चल रहे है I would have been sitting क्या होता है आप उर आव जब जा नहीं किया जा रहा जैसे किसी लड़की से बात कर रहे हो, सपोस्ज वो लड़की expression ही ना दे मन में ऐसे expressions दे, तो आपकी क्या हालत होगी, आप कहोगे बहे दूरी रहो इससे, लेकिन इंटर्वीव में क्या फर्क है, आप वहां से दूर भी नहीं जा सकते हैं, आप भाग नहीं सकते हैं, आपका मन कर रहा होता है, कभी हुआ है आप लोगे साथ में ऐसा, इंटर्वीव क्रेट हो गया है, कि आपकी जो नर्वसने से वह भढ़ती जारी, आपका मन कर रहा है, वहां से उठकर भाग जाओं, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है क्या गरूं, लेकिन आप जहां नहीं सकते हैं, तो वहां पर क्या काम आएगा, आपकी बोड़ी लेंगेज, समझ गया है, अपने आपको बोलो, कि पूरी तरह से अपने आपको बोलो, कि पूरी तरह से अपनी बोड़ी को बोलो, पहले स्टेप में अपनी बोड़ी को बोल सकते हो, बोड़ी को कि पूरी तरह से अपनी बोड़ी को बोल सकते हो, और याद कर सकते हो, कि जब आ पूरी तरह से अपन तो आपकी बॉडी लेंवेज कैसी होती है उसको याद करो और इमीजेटली बॉडी पॉस्चर को ठीक करो सीधे खड़े हो जाओ फिर अपने आपको बोलो माइंड को चल बेटा कॉंटेंट हो जा पुटी तरही है और अंदर एंट्री मारो 90 परसंट आपके जो चांसे सेलेक होने के वह बढ़ जाएंगे 90 इस छोटे से काम से कुछ सेकिंड्स के लिए इतनी इंपोर्टेंस है बॉडी लेंगेज हम अगर कोई भी काम कर रहे हैं वहां पर एक ही चीज के बारे में सोच रहे हैं तो हमारा कॉंफिडेंस बहुत जादा बढ़ जाता है अब पॉइंट इसका क्या करेगा वहां पर आप सोच सकते हो sense of humor कि मेरा sense of humor कितना ओच्छा है यह जैसे आप बोल रहे हो क्या हो रहा है आपको याद आरी है वो सारी किसे कहानिया जहां पर या जब आपका sense of humor अच्छा था ऐसे अगर आप इंटर्वीव के लिए जा रहे हो तो क्या होना चाहिए सरफ एक थाट और कुई थाट नहीं I'm confident, confidence, confidence इससे बड़ी चीज और क्या होगी । आपको answer देना है, किसके साभ देना है confidence के साभ देना है या डरे-डरे देना है confidence से देना है आपकी body language कैसी होनी चाहिए confident होनी चाहिए है या बिलकुल nervous होनी चाहिए ऐसे बैठे हाँ जी क्या post है कितनी salary है तो इसका मतलब confidence, बार-बार-बार-बार confidence, जॉब बिले ना मिले, confidence. जब हम उस चीज से अच्छे खिलाड़ी होते हैं या उस चीज के पार में नॉलेज होती है, अबर कुछ ब्लैंक होते हैं तो हम कैसे confidently बोल सकते हैं. यहां पर आपात क्या हो रही है, एक next level की बात हो रही है, जैसे वहां पर मानलो 100 candidates आए रहे हैं, और उसमें well defined है कि यह आपकी qualification होनी चाहिए, तो सबकी qualification same है, तो सबको technical knowledge है, और यह भी defined है कि कितना work experience होना चाहिए, तो सबका work experience same है, समझ गए, तो qualification same है, उनका जो background है, जो experience ह वो same है, हो सकता है काम में कोई दूसरा better हो, उन सौ में से, और दूसरा हो जो काम में better ना हो, लेकिन selection उसका हो जाए, जो काम में इतना बढ़िया नहीं है, क्या पता लगता है काम में कौन कितना बढ़िया है, कौन कितना बढ़िया नहीं है, तीन साल का experience को एक गंटे में क चल रहा हो चल क्या रहा है अंदर बात हो रही है तो confidence entry मार नहीं है confidence ठीक है अब वहाँ पर यह नहीं के एक सिक ना वहाँ पर यह नहीं के confidence confidence बोल के आपको कोई कि मेरा कोई session याद आ जाए कि मैं ऐसे entry मारता हूं तो वहाँ पर अंदर जागा इंटर रूम में आप दस लो आसाना है ऐसे को बुरा नहीं है idea लाहिक कर सकते हो उन दस में से 2-4 तो मेरे fan होगे होगे तो क्यों के यह वंदा सही आया है हाँ कभी कभी हम इंटर्णरी वाल कॉंफिडेंट होते हैं बर जब अपने आपको एक्स्प्रेस तर्णा हो तो ग्राइंड को जाते हैं क्यों हो जाते हैं बताओ तेखो आप क्या कह रहे हो नॉलिज है आपके पास में मतलग आपके पास उन सवालों के जवाब हैं जो सामने वाले पूछ रहे हैं फिर भी हम जवाब नहीं दे पाते हैं क्यों नहीं दे पाते हैं मेरा सिम्पल सब क्वेशन यह है या तो आपके पास जवाब ही ना हो तो फिर आप ना दे पाओ, तो ठीक है, आप मेरे से भी कोई ऐसा क्वेशन पूछो कि जिसका मेरे पाद जवाब नहीं है, मानलो कि एक दूसरी गेलेग्जी है, उसका कोई नाम है, उसका लाइफ है या नहीं है, मैं क्या बलूगा, बलांग हो जाओँगा, पता नहीं जी, तो में भी ब्लांग हो जाओँगा, लेकिन आप क्या पूछ रहे हो, आप क्या रहे हो, कि मेरे पास में जवाब तो है, लेकिन में इसका मतलब क्या है, कि आपका माइंड वन पॉंटेड नहीं है, माइंड डेविए हो रहा है, अगर माइंड को बिल्कुल क्लियर हो, फोकस कि सामने वाला जो जवाब मेरे से पूछने वाला है, उसका मुझे जवाब देना है, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, अगर माइंड में बार बर ये आ रहा है, अगर मैं जवाब नहीं दे पाई, तो क्या होगा, मैं जवाब नहीं दे पाई, तो क्या होगा, अरे ये क्य पूछने हैं, मुझे याद क्यों नहीं आ रहा है, समझ गए, नहीं आ रहा है, तो नहीं आ रहा है, वोल तो मुझे याद नहीं आ रहा है, समझ गए, यहां से क्या होगा, I am telling you something very, very, very deep here, अगर आप पकड़ पाओ तो, कि अगर सामने वाले ने कोई आप से question पूछा, और आपके पास में उसका जवाब नहीं है, आप blank हो गए, तो आप confidence से बोल सकते हो, सर मुझे नहीं पता है, तो यहां से क्या निकल करके आएगा, honesty, this person is honest, you can trust this person, मनला, honesty से आपने बोल दिया, सिन नहीं, मेरे पास में इस question का अभी जवाब नहीं है, but I can come back to you, मनला, जो भी सच है, उसको confidence से बोल दिया, मुझे नहीं पता, यह भी confidence से बोल दिया, तो confidence सिर्व इसमें नहीं है, कि जो आपको पता है, उसको बोलना, मुझे नहीं पता है, यह भी बोलना confidence है, मैंने कुछ गलत बोल दिया है, और बीच में एक दम से apologize कर देना, I'm so sorry sir, यह मेरे पूसे गलत नहीं कर गया, यह भी confidence है, honesty gives you confidence, पकड़ में आ रही हैं यह बाते हैं, बहुत मैटर करती हैं यह चीज, यह आपको अलग कर देगा बाकी सब से, बाकी भी सब के पास में जवाब नहीं होगा इस question का, लेकिन कुछ भी गुमा रहे होंगे सामने वाले को, कुछ भी उल्टा सीदा बोल रहे होंगे, सिर्फ बोलने के लिए, लेकिन आप क्या बोल रहे होंगे, नहीं, I do not have the clear answer for this, but मेरे को इतना पता है इसके बारे में, जो आपने पूछा है, वो पूछेंगे, आपको इसके बारे में पता है, इस language के बारे में पता है, सर मुझे इतना पता है, लेकिन मैं सीख लूँआ, मुझे अपने ओपर ये confidence है, मुझे अपने ओपर ये confidence है, या अपने क्या क्या सच बोलती है, दूसरी तरफ से क्या हो रहा है, बाकियों से पूछ रहा है, आपको ये आती है, प्रिग्रामी की ये language आती है, इसके ओपर हमारा काम होने वाला है, उसको A, B, C, T, B नहीं पता है, हाँ सर में को आती है, मैं पकड़े जाएंगे, जो सच बोल रहा है, उसको तो किसी का डर नहीं है, उसको ये पता है, मैं जाकर जाकर सच बोलना है, और पूरे confidence से बोलने है, काता हूँ असर में को ये पूछना था, इसे आप confidence को बात कर रहे थे, कभी एक moment ऐसा आता है, हम बोलते है कि हाँ मैं बहुत confident हूँ, वो पता नहीं कब overconfidence में निगल जाता है, तो वो समझ नहीं आता है, मिला किस लेवल तक जाना है, ये समझ नहीं आता है, और किस लेवल तक जाना है समझ नहीं आता है, बहुत जादा हो जाता है, इसे वरी इंटरस्टिंग पॉइंट, जो यह यहां पर पूछ रहे हैं, कि confidence, कई बर overconfidence में convert हो जाता है, वो कब होता है, when we are faking something, मतलब कि आप जूट को पकड़ लिया आपने सच की बजाए, अभी जो मैं सच सच बोल रहाता इतना, वो यही बोल रहाता है, जब आप सच को पकड़ करके रखते हो, तो उसमें arrogance नहीं आता है, कि मेरी यह limitation है, मेरा यह है, मैं यहां तक हूँ, यह कर सकता हूँ, यह नहीं कर, बस मैं बिल्कुल क्लियर बात करने वाला हूं अंदर जा करके, तो वहां पर कभी भी overconfidence न इसनों कुछ बोल रहे हैं, पता नहीं है, फिर भी अपने आपको शो ऐसे कर रहे हैं, यह मुझे तो सब पता है, जैसे for example, आप मेरे से immediately अभी एक question पूछते हो, suppose आप में से कोई, कि sir आप यह बताओ, कि हम IIT को कैसे क्राक करें, तो अपको क्या लगता है, मैं क्या करूँ मेरे पस पर दो options है, एक तो यह कि मैं over confident हो जाओ, आपको IIT क्राक करना है, मैं बताता हूँ, कैसे आप IIT क्राक करना है, इसको over confidence कहेंगे, confidence क्या कहेगा, यार मुझे नहीं बता, IIT कैसे क्राक करना है, मैं तो college drop out हूँ, जा कर कि किसी essay से बूचे हो, इसने IIT क्राक किया हो, वो बताएगा आपको IIT कैसे क्राक करना है, समझ है, confidence over confidence में फर्क समझ आ गया, इससे क्या हुआ, आपको जो ध्यान है, वो सब तरफ जो भठका हुआ था, आपके unlimited thoughts माइंड में चल रहे थे job interview से पहले, सब जगे से सिमट करके आपने importance दिया, किस thought को, कि मुझे सच मोलना ह और मुझे confident रहना है, खौतम, जॉब मिले ना मिले, कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं इस तरह से चलूँगा, तो जॉब मिलनी ही मिलनी कोई जॉब interview के लिए आपने कमरा खोला और गुसे, एकदम से दिखाना, कुछ, तो जो दिखा, ऊपर से नीचे तक जैसे उन्हो ने आपको देखा, तो कहीं ना कहीं तो mind make image बन गई ना?